Okay जी, अस्सलाम वालेकुम। बेटा स्टार्ट करते हैं लेक्चर नंबर 2। Taxation चल रहा है जी हमारा फाइनेंस एक्ट 2023। अ, एक छोटा सा होमवर्क दिया था कि अगर एम्प्लॉयमेंट इनकम 70,000 है तो इनकम टैक्स लायबिलिटी कैसे आएगी। एम्प्लॉयमेंट इनकम ऑब्वियसली एक नॉन सेविंग इनकम है, तो देखते हैं। आई होप कि आपने ट्राई भी कर लिया होगा। एम्प्लॉयमेंट इनकम जो कि नॉन सेविंग इनकम है जी, इस क्वेश्चन में एम्प्लॉयमेंट इनकम है 70,000। अब एक बात हमें पता चल चुकी है पहले लेक्चर से कि सारे अमाउंट के ऊपर इंडिविजुअल को टैक्स पे नहीं करना, इंडिविजुअल को लॉजिकली टैक्स सिर्फ उसी अमाउंट पे देना है which is more than I would say personal allowance. तो जो बेसिकली टैक्स जो पे करना है वो सिंपली उसी अमाउंट पे उस बंदे ने टैक्स पे करना है जो कि किससे ज़्यादा है, पर्सनल अलाउंस से ज़्यादा है। हर एक पे उसने बेसिकली क्या नहीं करना, टैक्स पे नहीं करना। ओके जी, तो पहले हम क्या करेंगे, एम्प्लॉयमेंट इनकम में से माइनस करेंगे पर्सनल अलाउंस को। 12,570 ये पर्सनल अलाउंस को आपने माइनस किया तो आपके पास आ जाएगी भाई टैक्सेबल इनकम। चेक करते हैं टैक्सेबल इनकम कितनी आ रही है, 70,000 minus one two minus one two five seven zero. Taxable income आ रही है 57,430। ये टैक्सेबल इनकम आ गई। इनकम टैक्स अगर हम कैलकुलेट करें तो सबसे पहले ऑब्वियसली डायरेक्टली 57,430 पे टैक्स का रेट नहीं लगेगा, पहले बेसिक रेट बैंड कंज्यूम होगा, यूटिलाइज होगा, फिर उससे जितनी भी इनकम ज़्यादा है वो हाई रेट बैंड में आएगी। बेसिक रेट बैंड में टैक्स का रेट 20% है नॉन सेविंग का, हायर में 40% है। तो बेसिक रेट बैंड है ही सारी नॉन सेविंग 37,700 का 20%, जो कि 7540 आता है। ठीक है, अब बेटा आपको जिस इनकम पे टैक्स लगाना है ना वो है 57,430। आप उसमें से 37,700 पे टैक्स लगा चुके हैं। अब अगर हम 57,430 में से माइनस कर दें 37,700 तो हमारे पास बेसिकली जो टैक्सेबल इनकम बच जाती है दैट इज 19,730। तो हायर रेट बैंड में आ जाएगा ये।
19,730 का 40%, दैट इज 7,892। इन दोनों को आप ऐड कर दें, आपका सिंपली इनकम टैक्स लायबिलिटी आ जाएगी। तो बड़ा इनकम टैक्स लायबिलिटी आती है 15,432। अब हमने प्रीवियस क्लास में एक आध क्वेश्चन देखा था, जाहिर सी बात है that was on non saving income, again non saving की बात की। अब ये भी ऑब्वियसली एक पॉसिबिलिटी है कि इंडिविजुअल जो है उसके पास नॉन सेविंग के अलावा सेविंग से भी इनकम आ रही हो। अब सवाल ये पैदा होता है अगर नॉन सेविंग के अलावा सेविंग से भी इनकम आ रही है, या एक इंडिविजुअल के पास नॉन सेविंग इनकम के अलावा सेविंग इनकम भी है, तो फिर टैक्स कैसे पे करेंगे? बात करते हैं। देखें, नॉन सेविंग इनकम की हम बात कर रहे हैं और सेविंग इनकम की बात कर रहे हैं, ये जरा समझना। बेसिक रेट बैंड हमें पता है वन पाउंड से स्टार्ट होगा, थर्टी सेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड पे एंड हो जाएगा। नॉन सेविंग का रेट ट्वेंटी परसेंट है बेसिक रेट बैंड में, और सेविंग का रेट भी ट्वेंटी है। हाई रेट बैंड, आपका हाई रेट बैंड स्टार्ट होता है thirty seven thousand, thirty seven thousand seven hundred and one से, और ये चलेगा one lakh twenty five thousand one forty. Tax का rate forty percent and forty. Additional rate one lakh twenty five thousand one forty one plus above, कोई लिमिट नहीं है, फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव। अब आपके जहन में एक बात आ रही होगी कि सर तो सेम रेट है, आप सिंपली एक ही चीज कह देते कि जो नॉन सेविंग के टैक्स रेट हैं वही सेविंग के हैं। बेटा थोड़ा वेट करें, बताते हैं। सेविंग इनकम में ये तीन बातें तो वही हैं, टैक्स रेट्स वही हैं जो नॉन सेविंग के हैं, लेकिन अब सुनना, सेविंग इनकम मीन्स सिंपली अल्लाह माफ करें इंटरेस्ट इनकम। ये जो इंटरेस्ट इनकम है सेविंग इनकम, इसके ना कुछ एडिशनल रूल्स भी हैं जो आपको पता होने चाहिए। अब सेविंग इनकम में चार एडिशनल बातें देखते हैं, वो चार एडिशनल बातें क्या है। पहला पॉइंट, अब जो भी चारों पॉइंट्स आ रहे हैं किसके आ रहे हैं? सेविंग इनकम के आ रहे हैं।
अब सारी बातें किस पे हो रही हैं? सेविंग पे, समझेगा। अगर कोई individual basic rate tax payer, अगर कोई individual basic rate tax payer है तो उसको सेविंग इनकम में <clears throat> निल रेट बैंड मिलेगा वन थाउजेंड पाउंड का। अब दो सवाल जहन में आते हैं, एक कैसे पता चलेगा कि कोई individual basic rate tax payer है, और जब थाउजेंड पाउंड तक का निल रेट बैंड मिलेगा तो how it works, उसके लिए आपको थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। खैर, पहला point, if an individual is a basic rate taxpayer, then gets nil rate band 1000 pound. How it works, उसके लिए वेट करना पड़ेगा। एक इंडिविजुअल अगर हायर रेट टैक्स पेयर, अगर individual higher rate tax payer है, अब आप पूरा लिख लीजिएगा खुद। If an individual is a higher rate taxpayer, then that individual gets nil rate band of 500 pound. तो अगर कोई individual higher rate taxpayer है, उसे nil rate band 500 pound का मिलेगा। थर्ड, अगर कोई बंदा एडिशनल रेट टैक्स पेयर, यानी कि उसकी taxable income one lakh twenty five thousand one forty one से भी वन फोर्टी से भी ज्यादा है, तो एडिशनल रेट टैक्स पेयर है, जो एडिशनल रेट टैक्स पेयर है उसे निल रेट बैंड नहीं मिलेगा सेविंग इनकम में। नो निल रेट बैंड, इसे कोई निल रेट बैंड नहीं मिलेगा। भाई ऑलरेडी इतना कमा रहा है, अल्लाह माफ कर, तो मसला क्या है? तो अगर कोई एडिशनल रेट टैक्स पेयर है तो उसे सेविंग इनकम में निल रेट बैंड नहीं मिलता। फोर्थ पॉइंट, एक स्टार्टिंग रेट बैंड का रूल है सेविंग इनकम से रिलेटेड। अभी हम वो रूल ही लिख रहे हैं, फिर हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह स्टार्टिंग रेट बैंड कैसे अप्लाई होता है, how it works. फिलहाल बस ये देख लें, सेविंग इनकम में एक स्टार्टिंग रेट बैंड नाम की भी फिल्म है, अल्लाह माफ करे। ये जो स्टार्टिंग रेट बैंड नाम की फिल्म है ये वन पाउंड से पांच हजार तक चलेगी और टैक्स का रेट होगा जीरो परसेंट। तो हमने सीखना है इन चारों पॉइंट्स की एप्लीकेशन को कि यार अगर एक इंडिविजुअल के पास नॉन सेविंग के अलावा सेविंग इनकम भी है तो ये सारे पॉइंट्स जो मैंने लिखवाए हैं सेविंग के आ, कैसे अप्लाई होते हैं। आओ एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। मान लो भाई दुनिया में कोई इंडिविजुअल है, उसकी एम्प्लॉयमेंट इनकम ले लेते हैं।
मैंने एम्प्लॉयमेंट इनकम ले ली सिक्सटी थाउजेंड। सेविंग इनकम मैं आपको बार बार अल्लाह माफ करे बता चुका हूँ, दैट इज इंटरेस्ट इनकम। और ये भी मैंने आपको बता दिया कि आपने इंटरेस्ट में इंटरेस्ट नहीं लेना, वरना काफ़ी मसले मसाइल है। तो इंटरेस्ट इनकम आ गई ट्वेंटी, रिक्वायर्ड ले लेते हैं। हमें इनकम टैक्स लाइबिलिटी निकालनी, क्या निकालना है? इनकम टैक्स लाइबिलिटी। चलें इनकम टैक्स लाइबिलिटी निकाल लेते हैं, कोई टेंशन नहीं, थोड़ा पानी वानी पीते। अच्छा जी, पहले तो जो इनकम गिवन है ना क्वेश्चन में उसको एज इट इज उठा लो। एक है बेटा एम्प्लॉयमेंट इनकम सिक्सटी थाउजेंड, दूसरा इंटरेस्ट इनकम ट्वेंटी थाउजेंड, दोनों को ऐड कर दें, इसको हम टोटल इनकम कह देंगे, नेट इनकम कह देंगे, विच इज एटी। और ये चीज हम पहले ही डिसाइड कर चुके हैं, आज जितनी भी इनकम होती है उस पर टैक्स नहीं देना, पहले पर्सनल अलाउंस माइनस होगा, उससे जो ओवर एंड अबव है उस पर टैक्स देना। लेस करते हैं पर्सनल अलाउंस ट्वेल्व थाउजेंड फाइव सेवेंटी। तो बेटा एटी थाउजेंड में से अगर हम ट्वेल्व थाउजेंड फाइव सेवेंटी माइनस कर दें तो टैक्सेबल इनकम आती है सिक्सटी सेवन थाउजेंड फोर थर्टी। आपकी टैक्सेबल इनकम आ गई सिक्सटी सेवन थाउजेंड फोर थर्टी। अब यहां पर ही ना एक चीज सीख लें कि इंडिविजुअल का टैक्स पेइंग स्टेटस क्या है। कैसे डिसाइड करते हैं कि एक individual basic rate tax payer है, हायर है या एडिशनल रेट टैक्स पेयर है। अच्छा सवाल, ये अचानक से ये डिसाइड करने की वजह क्या है, रीजन क्या है? उसकी रीजन ये, इस क्वेश्चन में नॉन सेविंग के अलावा सेविंग इनकम भी है, और सेविंग इनकम के बारे में हमने अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया है। अगर कोई individual basic rate tax payer है तो उसको nil rate band one thousand pound का मिलेगा। If someone is an higher rate taxpayer gets nil rate band of 500, someone is an additional rate taxpayer तो उसे कोई nil rate band नहीं मिलता। तो डिसाइड कैसे होता है टैक्स पेयर का स्टेटस? प्लीज देखिएगा जिस वैल्यू को मैं के ऊपर सर्कल बना रहा हूँ, अगर आपको सर्कल सर्कल ना लगे तो काम चला लीजिएगा।
और ये अल्लाह माफ करे बच्चा कह रहा है कि सर माजरत के साथ ये सर्कल बिल्कुल भी नहीं है। अरे हमें भी पता है, काम चला लो बेटा का। अच्छा अब सर्कल है, ओवल है, वल्लाह आलम जो भी। ये जो टैक्सेबल इनकम है भाई 67,430, this taxable income 67,430, it is more than basic rate band. Uh, since the taxable income is more than the basic rate band, that is why this individual is a higher rate taxpayer. तो भाई इस बंदे की जो इनकम है ना वो 37,700 से ज्यादा है, तो ये एक हायर रेट टैक्स पेयर है। जो हायर रेट टैक्स पेयर होता है उसे निल रेट बैंड 500 का मिलता है। अब बात करते हैं कि इनकम टैक्स कैलकुलेट कैसे होगा। सुनना मेरी बात बेटा, जब इनकम टैक्स कैलकुलेट करने जाते हैं और एक से ज़्यादा सोर्सेस ऑफ इनकम हो तो पहले नॉन सेविंग इनकम को टैक्स करते हैं, फिर सेविंग को करते हैं। आगे हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह, तीसरे नंबर पे हम डिविडेंड इनकम को टैक्स करते हैं, जिस पे अभी हम नहीं जा रहे। तो टैक्स कैसे निकलेगा, सबसे पहले आपको इन सारी सोर्सेज ऑफ इनकम को अलग-अलग लिख के दिखाना पड़ेगा। तो एक कॉलम बना लिया आपने नॉन सेविंग इनकम का, एक और कॉलम आप बना ले भाई सेविंग इनकम का, और एक आ जाएगा टोटल का। ठीक है जी। एम्प्लॉयमेंट इनकम एक नॉन सेविंग इनकम होती है which is 60,000 in this question. Saving income है 20, ये टोटल आ गया 80। पर्सनल अलाउंस को बेटा नॉन सेविंग में से माइनस करते हैं, ये रूल है, 12,570 टैक्सेबल इनकम। अगर हम 60,000 में से 12,570 को माइनस करें तो ये 47,430 आता है। ऑब्वियसली 67,430 आ गया। अब ऐसा इसलिए किया है क्योंकि जब इनकम टैक्स कैलकुलेट करने का टाइम आता है तो सबसे पहले नॉन सेविंग को टैक्स किया जाता है। आपके पास नॉन सेविंग के कॉलम में जो टैक्सेबल इनकम है विच इज 47,430, तो पहले हम बात करेंगे बेसिक रेट बैंड की। Non saving 37,700, applicable tax rate 20%, 7540। अब मेरी बात सुनिएगा, आपकी नॉन सेविंग जो टैक्सेबल इनकम है विच इज 47,430, अगर बेटा हम 47,430 में से 37,700 माइनस कर दें, क्योंकि 37,700 पे हम टैक्स लगा चुके हैं। So if I deduct 37,700 from 47,430, let's see what we get. We get 9,730, जो हायर रेट बैंड में फॉल करेगा, 9730। और बेटा हायर रेट बैंड में जो टैक्स का रेट लगता है that is 40%। I am getting 3,892। आप सुनिएगा, नॉन सेविंग इनकम जितनी भी थी हमने उस पर टैक्स लगा लिया, अब सेविंग इनकम पे जाएंगे। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, कोई भी सोर्स ऑफ इनकम किसी बैंड को अगर यूज कर ले, उस बैंड को कंज्यूम कर ले, तो वो बैंड दूसरी सोर्स ऑफ इनकम को नहीं मिलता। इस क्वेश्चन में बेसिक रेट बैंड खत्म हो चुका है, क्योंकि बेसिक रेट बैंड को नॉन सेविंग इनकम यूटिलाइज कर चुकी है। तो पहले तो दिमाग में ये डाल लें, अब बेसिक रेट बैंड नहीं मिलेगा, वो स्टोरी होगी खत्म। अगली चीज, अब ये चेक कर लो, ये बंदा जो है इसका इंडिविजुअल का टैक्स पेइंग स्टेटस क्या है। इस इंडिविजुअल का टैक्स पेइंग स्टेटस है, ये एक हायर रेट टैक्स पेयर है जो हम बात कर चुके हैं। क्यों हायर रेट टैक्स पेयर है? क्योंकि इसकी टोटल टैक्सेबल इनकम 37,700 से ज्यादा है। जो हायर रेट टैक्स, जो हायर रेट टैक्स पेयर होता है उसे सेविंग इनकम में निल रेट बैंड 500 का मिलता है। Nil rate band saving income 500 का 0% इज ऑब्वियसली 0। अब सुनिएगा, आपकी बेटा सेविंग इनकम 20,000 है, 20 में से आप 500 ले चुके हो किसमें? निल रेट बैंड में, बची 19,500, remaining 19,500, entire remaining 19,500 actually falls in higher rate band. Why? Because basic rate band is already utilized. वो तो है ही नहीं आपके पास। Higher rate band saving income 19,400, applicable tax rate is 40%. तो ये 7,800 आ गया। सबका टोटल कर लेता हूँ। तो हमारे पास इनकम टैक्स लायबिलिटी आती है 19,232।
एक और क्वेश्चन के थ्रू बात करो तो ऐसे से ये बहुत अच्छा हो जाएगा, टेंशन ना। एम्प्लॉयमेंट इनकम, भाई एम्प्लॉयमेंट इनकम है 75,000। ओके, पेई के नाम से भी कुछ है, पेई क्या है? पे एज यू अर्न। मान लो पेई है हमारे पास 10,000, पेई क्या है? पे एज यू अर्न। आसान वर्डिंग्स में टैक्स इन एडवांस। तो अगर आप एडवांस में टैक्स पे कर चुके हैं उसको पे ही कहते हैं, क्योंकि जॉब पे नॉर्मली ऐसा ही होता है कि अक्सर लोगों का टैक्स एडवांस में ही पे हो चुका होता है। पे एज यू अर्न। ओके, आप पे ही का करेंगे क्या, वेट बताएंगे इंशाल्लाह। सेविंग इनकम है भाई इस क्वेश्चन में 15,000। दो रिक्वायरमेंट है, एक नहीं। आपकी पहली रिक्वायरमेंट आपको इनकम टैक्स लायबिलिटी निकालनी, सेकंड आपको इनकम टैक्स पेबल निकालना। डिफरेंस भी पता लग जाएगा। एक आप इनकम टैक्स लायबिलिटी निकालो, दूसरा इनकम टैक्स पेबल। आप कह सकते हैं सर बात तो एक ही, अबे बात तो एक है, इसमें तो मैं नहीं कह रहा कि बात एक नहीं है, थोड़ा सा फर्क है, पता चल जाएगा फर्क है क्या। आए सॉल्व करते हैं इसको। एम्प्लॉयमेंट इनकम ले लो भाई, 75,000 की एम्प्लॉयमेंट इनकम आ गई। सेविंग इनकम ले लें यार, सेविंग इनकम अल्लाह माफ करे मैं बता चुका हूँ, इंटरेस्ट इनकम को कहते हैं। दोनों को ऐड कर दें भाई, इसको हम कहेंगे टोटल इनकम या नेट इनकम। पर्सनल अलाउंस माइनस करेंगे 12570।
तो बेटा 90,000 में से अगर हम 12,570 माइनस कर दें तो टैक्सेबल इनकम आती है 77,430। अब टैक्स तो इंशाल्लाह कैलकुलेट कर लेंगे, लेकिन टैक्स कैलकुलेट करने से पहले ये देख लेते हैं कि यार इस इंडिविजुअल का टैक्स पेइंग स्टेटस क्या है। देखें आप अगेन जहां मैंने सर्कल किया है टैक्सेबल इनकम के, सर ये अगेन सर्कल नहीं लग रहा मुझे। अबे कोई बात नहीं, चला ले काम यार, सर्कल लगे ना लगे क्या करना है, चार डालना है भाई। ये जो, अ, सर्कल टाइप की चीज हमने बनाई है, ठीक है, 77,430, it is more than basic rate band. तो जब क्योंकि इसकी taxable income basic rate band की लिमिट से ज़्यादा है तो ये हायर रेट टैक्स पेयर है, और जो हायर रेट टैक्स पेयर होता है उसे निल रेट बैंड 500 का मिलता है सेविंग इनकम पे। अब आओ टैक्स निकालते हैं। टैक्स निकालने के लिए पहले आपको सोर्सेज ऑफ इनकम अलग अलग लिखनी पड़ेंगी। उसकी वजह यह कि नॉन सेविंग को पहले टैक्स किया जाता है, सेविंग को बाद में टैक्स किया जाता है। Plus personal allowance logically tax निकालते हुए कहाँ से माइनस करते हैं? नॉन सेविंग में से माइनस करते हैं। अब वो आगे बढ़ेंगे, सर अगर नॉन सेविंग ना हो तो भाई देखेंगे ना, फिर सेविंग में से माइनस कर लो, सर वो भी ना हो डिविडेंड में से माइनस करना, लेकिन ये चीज़ें आगे आएंगी, अभी वेट कर लो। एक कॉलम बना लिया नॉन सेविंग इनकम का, दूसरा कॉलम आप बनाए वही सेविंग इनकम का, तीसरा बना लो भाई टोटल नॉन सेविंग कितनी है जी? 75,000। सेविंग कितनी है? 15, ये हो गया 90। पर्सनल अलाउंस 12570 यहाँ से माइनस करेंगे तो बेटा 75,000 में से अगर मैं 12570 माइनस कर दूं, मैं बस आता है टैक्सेबल इनकम आती है 62,430। नॉन सेविंग और सेविंग की ऐड करें तो 77,430। जब टैक्स कैलकुलेट करेंगे तो सबसे पहले नॉन सेविंग को टैक्स करेंगे, no doubt about it, income tax.
Basic rate band सारा यूज हो जाएगा नॉन सेविंग इनकम में। नॉन सेविंग 37,700 पे बेसिक रेट बैंड एंड होता है, इसका 20% ले लें, 7540। अब मेरी बात सुनिएगा, आपके पास ना नॉन सेविंग के कॉलम में जो टैक्सेबल इनकम है इट इज 62,430। 62,430 में से आप 37,700 पे टैक्स लगा चुके हैं। 62,430 में से आप 37,700 पे टैक्स लगा चुके हैं। करना क्या है, 62,430 में से आप 37,700 को माइनस करेंगे, जो बच जाएगा नॉन सेविंग का वो हायर रेट बैंड में फॉल करेगा, क्योंकि basic rate band fully utilise हो चुका है। कैलकुलेटर यूज करते हैं, 62,430 माइनस 37,700, मेरे पास आ रहा है भाई 24,730, जो कि हायर रेट बैंड में फॉल करेगा। इस पे लगा देंगे 40%, ये आता है बेटा 9,892। तो नॉन सेविंग पे पूरा टैक्स लग गया। अब हम जाएंगे सेविंग पे। सेविंग पे टैक्स लगाने से पहले हम ऑलरेडी डिसाइड कर चुके हैं इस इंडिविजुअल का टैक्स पेइंग स्टेटस जो है ये एक हायर रेट टैक्स पेयर है, और जो हायर रेट टैक्स पेयर होता है उसे निल रेट बैंड 500 का मिलता है। 500 का 0% है 0। आपके पास सेविंग इनकम टोटल है 15,000, उसमें से 500 माइनस कर देंगे, बचेगा 14,500। ऑब्वियसली सारे का सारा हायर रेट बैंड में फॉल करेगा क्योंकि बेसिक रेट बैंड कंज्यूम हो गया, खत्म हो गया। तो बेटा 14,500 जो सेविंग इनकम है वो हाई रेट बैंड में फॉल कर रही है, जिसका जहां टैक्स का रेट है 40%। ये आ रहा है मेरे पास 5,800। इन सबको ऐड करेंगे तो इनकम टैक्स लायबिलिटी आ जाएगी 7,540 प्लस 9892 प्लस 5,800। तो बेटा इनकम टैक्स लायबिलिटी आती है 23,232। अब क्योंकि पेई के नाम ये बंदा जॉब कर रहा है तो पेई के नाम से ऑलरेडी कुछ टैक्स पे कर चुका है, एडवांस में पे कर चुका है। PAYE means pay as you earn, जो टैक्स एडवांस में पे हो चुका होता है उसको लेस कर दें। तो हमारे पास जो पेई है क्वेश्चन में कितना था, इट इज 10,000। तो बेटा 10,000 का पेई माइनस कर दें, ये वो टैक्स है जो एडवांस में ये बंदा दे चुका है।
तो आपके पास इनकम टैक्स पेबल आ जाएगा 13,232। मजीद इन्होंने 13,232 पे करना है, उसकी वजह है कि 10,000 ये बंदा ऑलरेडी एडवांस में दे चुका है। एक सवाल मैं चाहूंगा, इस क्वेश्चन को बहुत सिंपल सा सवाल होगा, आप अटेम्प्ट करने की कोशिश करें। एम्प्लॉयमेंट इनकम ले रहा हूं भाई 80, पे ही ले रहा हूं, pay as you earn, let's say I am taking it 12,000। बस इतना सा डेटा और दो रिक्वायरमेंट है, इनकम टैक्स लायबिलिटी और टैक्स पेबल निकालना है। इनकम टैक्स लायबिलिटी और इनकम टैक्स पेबल निकालना है। मैं सीरियसली रिक्वेस्ट करूंगा आप वीडियो को पॉज करें, इस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट करें, फिर आप ऑब्वियसली उसके बाद वीडियो अनपॉज कर लें। Simply pause the video, attempt the question, then obviously unpause the video. तो ये सिर्फ नॉन सेविंग, ये तो डायरेक्टली सॉल्व कर लेते हैं भाई। उम्मीद है कि आपने अटेम्प्ट किया होगा। क्वेश्चन में एम्प्लॉयमेंट इनकम के अलावा और कुछ भी नहीं है, तो मैंने एम्प्लॉयमेंट इनकम उठा ली 80। ऑब्वियसली हमें पता है कि 80,000 के ऊपर टैक्स नहीं लगेगा, पहले इसमें से माइनस करेंगे आप क्या, पर्सनल अलाउंस, उसके बाद जो टैक्सेबल इनकम आएगी उस पर टैक्स देना है आपने। तो बेटा 80,000 में से 12,570 माइनस कर दें तो ये मेरे पास आ रहा है 67,430। ऑब्वियसली सारी की सारी इनकम क्या नॉन सेविंग है, तो ये ले भाई टैक्स निकाल लेते हैं। सिंपली आप डायरेक्टली काम करें जी, बेसिक रेट बैंड 37,700 इसका लगा लें 20%, 7540। अब सुनिएगा, आपके पास टैक्सेबल इनकम जिस पे आपने टैक्स लगाना है वो है 67,430, लेकिन 67,430 में से 37,700 हम ऑलरेडी बेसिक रेट बैंड में ले चुके हैं। तो let's see how much falls in high rate band. 67,430 में से अगर मैं 37,700 को माइनस करूं तो मेरे पास 29,730 आता है।
इसका बेटा मैं ले लूंगा फोर्टी परसेंट क्योंकि हाई रेट बैंड का रेट होता है forty. Eleven thousand eight hundred and ninety two, इन दोनों को ऐड करेंगे तो इनकम टैक्स लायबिलिटी आ जाएगी। इनकम टैक्स लायबिलिटी आ रही है nineteen thousand four hundred and thirty two. आगे, लेकिन ये बंदा ऑलरेडी पे के नाम से कुछ पे कर चुका है, पे मीन्स एडवांस में टैक्स दे चुका है, पे एज यू अर्न। तो कितना टैक्स ऑलरेडी दिया हुआ है? ट्वेल्व थाउजेंड। मजीद कितना पे करना है? Income tax payable seven thousand four hundred and thirty two. तो मजीद इन्होंने टैक्स पे करना है seven thousand four hundred thirty two पे करना है। अब <clears throat> आपके जहन में एक सवाल आ रहा होगा कि सर ऐसा भी तो हो सकता है कि जो बारह हजार का आपने पे ही माइनस किया है, what if ये ट्वेल्व थाउजेंड नहीं होता पे ही, अगर ट्वेंटी होता तो? यानी कि एक स्टूडेंट यूं सोच रहा है कि pay as you earn income tax liability से ज्यादा भी तो हो सकता है, यहाँ तो कम है। अब देखिएगा, अगर इनकम टैक्स लायबिलिटी ज्यादा है <clears throat> और पे ही कम है, तो बेटा इन दोनों का जो डिफरेंस होगा ना वो है इनकम टैक्स पेबल। दोनों का डिफरेंस क्या होगा? Income tax payable, income tax payable. अब ऐसा भी हो सकता है कि इनकम टैक्स लायबिलिटी कम हो, चलो मान लेते हैं, रेयरली होगा लेकिन हो सकता है, ये कम है लेकिन पे एज you earn क्या है ज्यादा। मतलब आपकी इन, इस बंदे की मान लो इनकम टैक्स लायबिलिटी कम बन रही है लेकिन एडवांस में उन्होंने ज्यादा टैक्स दिए, तो अब इनकम टैक्स रिफंडेबल आएगा। अब आप कह रहे हैं वहां पर टैक्स रिफंडेबल आ रहा है, पहले हमारा इनकम टैक्स पेबल था, अब हमारा इनकम टैक्स रिफंडेबल है। अब टैक्स रिफंडेबल है मीन्स पैसा आपको वापस मिलेगा क्योंकि आपने एडवांस में ज्यादा टैक्स पे कर दिया। तो दो ही बातें हो सकती हैं, या तो इनकम टैक्स लायबिलिटी ज्यादा होगी, पे ही कम होगा तो इनकम टैक्स पेबल आ जाएगा, और अगर कभी आपके पास इनकम टैक्स लायबिलिटी कम हो और पे ही ज्यादा हो तो टैक्स रिफंडेबल आता है, इनकम टैक्स रिफंडेबल आता है, मीन्स अब आपको पैसे वापस मिलेंगे क्योंकि आप ऑलरेडी ज्यादा टैक्स पे कर चुके हैं। अब बेटा मैं एक इंतहाई छोटा सा सवाल दे रहा हूँ एज होमवर्क, मैं चाहूंगा इसको आप अटेम्प्ट करें। मैं आपको एम्प्लॉयमेंट इनकम दे रहा हूँ, forty thousand, saving income दे रहा हूँ बेटा थर्टी। आपको इनकम टैक्स लायबिलिटी निकालनी है, दैट्स इट। अच्छा, नेक्स्ट क्लास में लेने चाहता हूँ इस पे भी बात करेंगे इस क्वेश्चन पे, प्लस हम स्टार्टिंग रेट बैंड का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करवाएंगे, रूल इंट्रोड्यूस करवाएंगे। यार स्टार्टिंग रेट बैंड जब सेविंग इनकम में आता है तो क्या होता है, प्लस हम डिविडेंड इनकम को भी इंट्रोड्यूस करवाएंगे। अगर एक इंडिविजुअल के पास नॉन सेविंग इनकम भी है, सेविंग भी और डिविडेंड इनकम भी है तो टैक्स कैसे लगता है और डिविडेंड के टैक्स रेट्स वगैरह क्या है। टैक्स के रेट्स और डिविडेंड के बेसिक में 8.75 है, हायर के केस में 33.75 है और एडिशनल के केस में 39.35 है। लेकिन ये सब टैक्स रेट एग्जाम में गिवन होता है, तो इसकी आप टेंशन ना लें। ये सारे जो भी टैक्स रेट्स हैं, डिविडेंड के 8.75, 33.75, 39.35, ये सारे टैक्स रेट गिवन होते हैं। अगली क्लास में इंशाल्लाह हम स्टार्टिंग रेट बैंड को भी डिस्कस करेंगे। अगर इंडिविजुअल के पास डिविडेंड इनकम है तो हम उसको भी डिस्कस करेंगे। डिविडेंड का निल रेट बैंड जो 1000 है उसको कैसे यूज़ करना है, क्या करना है, सब पढ़ेंगे इंशाल्लाह कमिंग क्लास में। तो थैंक यू वेरी मच जी इस लेक्चर को देखने के लिए। हैव अ नाइस लाइफ। अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन।